Mangala Vidya Mandir के सभी छात्रों को आपकी हिंदी की शिक्षिका शालिनी का नमस्कार। मैं आशा करती हूँ बच्चों कि आप सब स्वस्थ होंगे और खुश होंगे। तो बच्चों, आज हम करेंगे अपना पाठ नंबर पाँच, बहादुर बित्तों का अभ्यास कार्य। तो मेरे साथ आप भी page number thirty eight open कर लीजिए और बैठकर ध्यान से देखिए। तो बच्चों, पहला जो प्रश्न है, जो हेडिंग है उसकी, कहानी से, कहानी में ढूंढो। तो बच्चों, शेर किसान से क्या लेने गया था? शेर, और दूसरा प्रश्न है, शेर ने बित्तों को राक्षसी क्यों समझ लिया? और तीसरा प्रश्न है, बैल की जान कैसे गई? तो बच्चों, देखते हैं इसका उत्तर कि शेर किसान से उसके, उसका बैल लेने गया था। शेर किसान से क्या लेने गया था? उसका बैल। और दूसरे प्रश्न का उत्तर है, बित्तो ने एक चाल चली, उसने किसान से कहा कि तुमने तो चार शेर फांस रखे हैं, मतलब फंसा रखे हैं, यहाँ तो एक ही है, चलो कोई बात नहीं, एक ही शेर नाश्ते के लिए काफ़ी है। यह सुनकर शेर ने बित्तो को राक्षसी समझ लिया, इसलिए उसने बच्चों उसको राक्षसी समझ लिया। बित्तो का पहनावा भी ऐसा था, उसने सिर पर पगड़ मतलब टर्बन बांधी थी, हाथ में दरांती पकड़ रखी थी, जिसे देखकर शेर डर गया। बैल की जान कैसे बच गई? बैल की जान बित्तो की समझदारी व चतुराई से बच गई। उसने चार शेरों के नाश्ते की बात कही तो शेर अपनी जान बचाकर भाग गया और उसने बैल को छोड़ दिया, नहीं खाया, तो बैल भी जो था वो बच गया। अब बच्चों नेक्स्ट प्रश्न है, तुम्हारी जुबानी। नीचे कुछ शब्दों के नी, नीचे रेखा खिंची हुई है, अंडरलाइन किए हैं, उन्हें ध्यान में रखते हुए नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखो। तो बच्चों जैसे कि ये नीचे वाक्य लिखे हुए हैं ना, बित्तो घोड़े पर सवार हो गई, तुम घर की गाय को शेर के हवाले कर रहे थे, आज एक राक्षसी से पाला पड़ गया। इस तरह से बच्चों ये जितने भी ये वाक्य हैं, इनमें जो ये शब्द अंडरलाइन किए हुए हैं उनको हमने अपने ढंग से दोबारा से लिखना है, ठीक है। जैसे कि बित्तो घोड़े पर सवार हो गई, तो इसको हम कैसे लिखेंगे, यहाँ आप देखेंगे घोड़े पर बित्तो सवार हो गई, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट था, तुम घर की गाय को शेर के हवाले कर रहे थे, तो यहाँ हम लिखेंगे घर की गाय को को ही तुम शेर के हवाले कर रहे थे, ठीक है। अब नेक्स्ट है, आज एक राक्षसी से पाला पड़ गया। हमने इसको अपने ढंग से लिखा है, एक राक्षसी से आज पाला पड़ गया।
आपके बैल, अगर बैल आपके हाथ ना आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं। ठीक है तो यहाँ हमने लिखा है, आपके हाथ बैल ना आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं। शेर को देखते ही किसान के होश हवास गुम हो गए। जैसे ही किसान ने शेर को देखा, उसके होश हवास गुम हो गए। तो बच्चों, हमने इसी वाक्य को ठीक से सुधार कर अपने तरीके से ऐसे लिख दिया है। अब नेक्स्ट है, बेचारा भेड़िया। शेर तो डर कर भाग गया, सोचो तो भेड़िए का क्या हुआ होगा। तो शेर की पूंछ भेड़िए की पूंछ से बंधी थी, है ना? याद है ना बच्चों आपको? तो जब शेर डर कर भागा होगा तो उसके साथ ही भेड़िया भी घसीटता हुआ मतलब चला गया होगा। इससे भेड़िया बहुत घायल हुआ होगा और उसे बहुत चोटें भी आई होंगी। अब नेक्स्ट प्रश्न था, शेर किसान के पास कितनी बार गया था? कहानी देखे बिना बताओ। तो बच्चों, कितनी बार गया था शेर किसान के पास? यहाँ हम देखेंगे, शेर किसान के पास दो बार गया था। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट पेज पे देखते हैं, पेज नंबर थर्टी नाइन। खाली जगह में क्या आएगा? मेरा, मेरे ही छत पर मोर आया। ठीक है, मोर आया तो मोर क्या है? आ, मेल। ठीक है ना, तो उसके साथ हम लिखेंगे आया। मेरी छत पर मोरनी आई। तो बच्चों ये क्या बन गया, समझे कुछ? याद है पिछले साल भी किया था, एक बच सॉरी पुल्लिंग और स्त्रीलिंग। तो मेरी छत पर मोरनी आई। मोर मोरनी की तरह नीचे लिखे शब्दों के भी रूप बदलो। तो हमने रूप बदलने हैं, जैसे कि जो पुल्लिंग है उसको स्त्रीलिंग कर लिखना है, स्त्रीलिंग को पुल्लिंग करना है। तो यहाँ मैं आपके लिए करके लाई हूँ। औरत, आदमी, शेर, शेरनी, बच्चा, बच्ची, घोड़ा, घोड़ी, मछुआरा, मछुआरा मीन्स जो ये फिशरमैन होते हैं, मछुआरन, राजा, रानी। अब बच्चों जो ये नेक्स्ट इसमें है एक्सरसाइज, मैं नहीं जाऊंगा, ये एक्टिविटी हम इंटरेक्शन पे करेंगे। इसको मैं छोड़ती हूँ क्योंकि ये वीडियो में समझाना थोड़ा मुश्किल है, इसके बारे में हम आपस में बात करेंगे। अब नेक्स्ट है पेज नंबर फोर्टी। फोर्टी में हम करेंगे बोलो तुम क्या सोचती हो। ठीक है, तो भेड़िए ने शेर को भोले महाराज क्यों कहा? क्या शेर सचमुच भोला था? ठीक है, तो शेर ने किसान की पत्नी को राक्षस समझ लिया था, इसीलिए शेर भोला था। वह भूल गया कि एक मनुष्य की पत्नी राक्षसी नहीं हो सकती, वो कैसे हो सकती है? पर शेर भोला था और वो उसकी बित्तों की बातों में आ गया। अब नेक्स्ट है, शेर ने भेड़िए को की पूंछ के साथ अपनी पूंछ क्यों बाँध ली? शेर ने डर के कारण अपनी पूंछ भेड़िए की पूंछ से बाँध ली ताकि भेड़िया उसे छोड़कर भाग ना जाए और राक्षसी उसे खा ना जाए। ठीक है, अब क्या शेर फिर कभी बित्तों के खेत की तरफ़ गया होगा? हाँ तो क्यों, नहीं तो क्यों? तो शेर जो था वो फिर कभी खेत की तरफ़ नहीं गया होगा क्योंकि वह बित्तों को सचमुच की राक्षसी समझ रहा था। अब नेक्स्ट प्रश्न है, हमें बित्तों की हिम्मत से प्रेरणा मिलती है, बित्तों की हिम्मत तुम्हें कैसे लगी? अगर तुम बित्तों की जगह होती तो शेर से कैसे निपटती? हमें बित्तों की हिम्मत से प्रेरणा मिलती है कि कठिन समय में भी समझदारी से काम लेना चाहिए। अगर मैं बित्तों की जगह होती तो शायद डर कर भागती और शोर मचाती। इस तरह लोग इकट्ठे हो जाते और शेर डर कर भाग जाता। तो मैं अपने तरीके से शेर को भगाने का प्रयास कर सकती थी, राइट। अब नेक्स्ट प्रश्न है इसमें, राज का राज। शेर जंगल पर राज करता है। राज का मतलब होता है राज करना, किंगडम, ठीक है। मेरा राज किसी से ना कहना। तो बच्चों आपने देखा यहाँ पे राज और राज दोनों सेम शब्द है ना, बट एक अंतर आया छोटा सा कि ज, ज या मेरा राज किसी से ना कहना। ज ये कैसे बना, ज के नीचे एक डॉट लगा दिया, नुक्ता, ठीक है, जिसको हम कहते हैं जो हमारा बन गया ये शब्द राज। तो यहाँ पे इन दोनों का अंतर भी चेंज हो गया, राज, राज और राज को बोलकर देखो, हो गया ना अंतर बच्चों, दोनों के बोलने में फ़र्क है ना, ठीक है। अब राज का होता है, राज का मतलब होता है जैसे जब कोई आप कहीं के राजा होते हो तो राज उसको बोलते हैं कि यहाँ पर मेरा राज चलता है, मीन्स माई किंगडम। और राज का मतलब है सीक्रेट, ठीक है, कि ये मेरी, ये मेरा राज किसी से मत कहना, ये मेरा सीक्रेट है, ये किसी से ना कहना। कहानी में ऐसे ही ज पर लगे नुक्ता वाले शब्द ढूंढो। तो बच्चों आप भी, हालांकि मैं आपके लिए ये आंसर सॉल्व करके लाई हूँ, फिर भी आप खुद से एक बारी बुक ओपन करके ज शब्द, ज जिसमें नुक्ता लगा है, मतलब नॉट ज बल्कि फ पे भी लगा होता है, तो फ होता है पहले, जब फ पे जब नुक्ता लगता है तो वो फ बन जाता है। तो जो जो ये डॉट वाले नुक्ता वाले जितने भी अक्षर हैं, शब्द है ना, ये आप एक बारी इस लेसन को, कहानी को खोल के देखना, आपको मिलेंगे, उसको अंडरलाइन करना, ठीक है। बाकी मैं आपके लिए यहाँ पे सॉल्व करके लाई हूँ। सिर्फ, ज़ोर, ताज़ा, तरफ, काफ़ी और फ़ौरन। तो ये हुए आपका पेज नंबर फोर्टी की एक्सरसाइज। अब नेक्स्ट हम देखेंगे पेज नंबर फोर्टी वन। कहानी में तुमने दराती का चित्र देखा, नीचे ऐसे ही कुछ और औजारों के चित्र दिए गए हैं, उन्हें पहचानो और बॉक्स में दिए शब्दों में से सही शब्द ढूंढकर लिखो। ठीक है बच्चों, ये बॉक्स में शब्द दिए गए हैं, ठीक है, आप इसको देखोगे ध्यान से और फिर आप जो ये नीचे चित्र बने हैं उसके नीचे सही शब्द को लिखोगे। तो मैं यहाँ आपके लिए लिख कर लाई हूँ, हथौड़ी, पेचकस, खुरपी, करनी और आरी। ठीक है बच्चों, अब नेक्स्ट है पेज नंबर फोर्टी टू। शेर ने किसान से कहा, अपना बैल मुझे दे दो वरना मैं तुझे खा जाऊंगा। वरना शब्द का इस्तेमाल करते हुए तुम भी तीन वाक्य लिखो। ठीक है बच्चों, तो ये जो एक्सरसाइज है ये हम नहीं करेंगे, हम इसके बारे में पहले बात करेंगे किसी इंटरेक्शन पे, फिर हम, मैं आपको लिख के दिखाऊंगी, फिर आप उसको, आप खुद से हम बात करेंगे पहले, फिर आप उसको अपनी बुक में लिखोगे। ठीक है ना। अब नेक्स्ट है, हम किसी से कम नहीं। कई जगह पर गांवों में औरतों, औरतें खेला भी, खेतों में भी काम करती हैं। तुम्हारे आसपास की औरतें और लड़कियां क्या-क्या काम करती हैं, ठीक है, इस बारे में भी हम इंटरेक्शन पे बात करेंगे। शेर और घोड़ा, शेर और घोड़े में कई अंतर होते हैं, ध्यान से सोचकर नीचे लिखो। तो बच्चों क्या-क्या अंतर होते हैं, जैसे कि खाना, शेर का खाना और घोड़े का खाना क्या है, अलग-अलग है, घर भी, रंग भी और आदतें भी। तो हम यहाँ पर देखेंगे खाना, शेर मांस खाता है और घोड़ा घास। घर, शेर मांद में रहता है मतलब डेन में, और घोड़ा अस्तबल में। रंग मतलब जो घोड़ा जहाँ रहता है उसको हम अस्तबल बोलते हैं। रंग, शेर का रंग भूरा और सुनहरा होता है, घोड़े का रंग काला भी होता है, सफ़ेद भी होता है, भूरा भी होता है और चितकबरा भी होता है। भूरा मीन्स ब्राउन, ठीक है। चितकबरा मतलब मल्टी कलर का, जैसे वाइट, ब्लैक और ब्राउन, तीन तीन शेड का भी घोड़ा होता है। आदतें, जानवरों को मारकर खाना, शेर की आदत है जानवर को मारकर खाना। और आदतें घोड़ा की क्या है, सामान ढोना और सवारी करना, ठीक है। अब देखेंगे हम पेज नंबर फोर्टी थ्री, नीचे दिए गए शब्दों को सही तालिका में लिखो। किसान, बोतल, लता, कक्कू, केला, ये सब जितने भी वर्ड्स हैं बच्चों, इनको हमने सही तालिका में लिखना है। जैसे कि जानवर के वाली तालिका में, जानवर वाले बॉक्स में हम कॉलम में लिखेंगे जानवरों के नाम, ठीक है। चीज़ों वाले कॉलम में लिखेंगे हम चीज़ों के नाम, और नाम वाले कॉलम में लिखेंगे हम नाम के नाम, ठीक है जी, इंसान, मनुष्य के नाम।
तो यहाँ पे मैं ऐसे लिख के लाई हूँ, जानवर कौन है? चूहा, शेर, खरगोश, घोड़ा, गोरैया, कोयल। चीज़ें क्या कौन सी हैं? बोतल, कलम, केला, जूता, चारपाई, पगड़ा, पगड़ी और करेला। छलनी, बाल्टी, पीपल, नीम, किताब और दराती, ये सब क्या हुई चीज़ें। नाम नाम में है किसान, लता, कक्कू, राजू, रानू, नीना और बित्तो। तो बच्चों, जो ये पेज नंबर फोर्टी थ्री की जो एक्सरसाइज है, आप इसको सिर्फ बुक में करेंगे, ये आपको क्लास वर्क में अलग से या होमवर्क में करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। फिर same as page number forty two की जो ये एक्सरसाइज है ना, ये शेर और घोड़े की आदत और खाना, ये सब आप ये क्लास वर्क में नहीं करेंगे, ना ही होमवर्क में करेंगे, ये आप बुक में लिखेंगे अपनी टेक्स्ट बुक में, ठीक है बच्चों। और जो ये पेज नंबर फोर्टी वन की एक्सरसाइज है, ये भी आप सिर्फ अपनी टेक्स्ट बुक में ही करेंगे, ये आपको अलग से अपनी क्लास वर्क और होमवर्क में लिखने का ज़रूरत नहीं है। Only you will have to write in your text book, ठीक है बच्चों। आप ये ध्यान से सुन लो जो मैं आपको बता रही हूँ, ताकि आप कंफ्यूज नहीं हो जाओ, ठीक है। देन ये जो पेज नंबर थर्टी नाइन की एक्सरसाइज है, वो भी मेरी छत पर मोर आया, खाली जगह में क्या आएगा, वो भी आप सिर्फ टेक्स्ट बुक में लिखेंगे, आपको क्लास वर्क या होमवर्क में करने की ज़रूरत नहीं है। ये देखिए, ठीक है, ये भी आप जो है आप सिर्फ यहाँ पे अपनी टेक्स्ट बुक में लिखेंगे, you don't need to write in class work और होमवर्क। बाकी ये जो एक्सरसाइज है बच्चों, ये आप जो लिखने वाला है इस तरह का जो मैंने दिया है प्रश्न उत्तर, ये सब आप क्लास वर्क में भी करोगे और अपने होमवर्क में भी करोगे, ठीक है बच्चों। तो ये थी पाँच पाँच पेज पार्ट नंबर पाँच का अभ्यास कार्य, ठीक है। इसको आप ध्यान से पहले समझना, सुनना और उसके बाद फिर आप लिखना, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में मैं आपके लिए अगला पार्ट लेकर आऊँगी। तब तक के लिए धन्यवाद। Stay safe.